नमस्कार दस्तों मैं हूँ एस्पी शर्मा आप देखे रहे हैं ग्रेंगड़न चनल में आप शबय कर श्रागत है दस्तों आज में आप लोगे शाथ शेयर करेंगे गर्मी से आप अपना रोज फिलावर प्लांट को कैसे बचा शकते हैं उसके उपर आज बात करेंगे कि कि समर सिजन में हाई टेंपरेचर होने के कारण बहुत रोज फिलावर प्लांट मर जाते हैं आप बचा नहीं पाते इसलिए मैं इस वीडियो को लेकर आए ताकि आपका रोज फिलावर प्लांट सेब रहे और बिल्कुल अच्छा रहे इसलिए मैं आज इस वीडियो को लेकर आए है और मेरा जो प्लांट है देख पा रहा है आप देखिए दो प्लांट मैंने सामने राखे है कैमेरा की सामने आप देख पा रहे है यह देखिए कैमेरा की सामने आप देख पा रहे है बहुत सारे प्लांट है देखिए फ्लाव फ्लावार netकमें फ्लावार खिलते रहेंगे इसमें बरण्टस में आप 6ativas अपने को जो करना है वो बहुत धेन से देखिए कर चुंएगा और नहीं तो आप अपना प्लांट को जो मेइ मान्थ है, एप्रिल मैने की 15 तडिक से लेके और मेइ जुन अखरी जुन तक आप अपना प्लांट को नहीं बचा पाएंगे और आप अगर मेरा वीडियो को फळलो करेंगे तो आपका प्लांट बच जाएगा, सेब रहेगा और बिच बिच में फ्लारिंग भी करते रहेंगे शब से पहली बात आपको नोटिश करना है शब से पहली बात है कोई भी केमिकल फार्टिलाजर आभी एप्रिल मांद के पंदर तारीक से और जून मांद के लाश्ट तक कोई भी chemical fertilizer रोज फ्लावर प्लांट में आभी provide नहीं कराएंगे ये शायल में कोई भी chemical fertilizer नहीं देंगे जैसे कि NPK DAP, Ptash Phosphorash ये शब चीज कोई भी chemical fertilizer रोज फ्लावर प्लांट को आभी नहीं देना एक नमबर सेकेंड नमबर है जैसे कि ऐसे आपकी फ्लावर प्लांट में शूट्स निव निव शूट्स आएंगे तो आपको Imeda Clopid जो कि बायर कॉमपणी का confider नाम से आते है इस स्क्रीन की उपर आप देख पा रहे है बाने मेल एक लिटर बाटर में डिजल्ब करके हर 15 दिन में एक बार इस्प्रे करते रहेगा और Second Fungicide ये देखिए मेरा लीप की ऊपर निशान लगावा है Fungicide क्या मैं Fungicide 15 दिन में एक बार इस्प्रे करते रहता हूँ आप भी साफ Fungicide और नहीं तो M45 आपके पास जो भी है Fungicide उसको आप यूज कीजिए पंदरा दिन में एक बार, दो गिराम एक लिटर पानी में डिजल्ब करके, अच्छा से एस्प्रे करेंगे, और शबी चीज एस्प्रे करने का टाइम होंगे, साम, शाम की टाइम आपको एस्प्रे करना है, अलमस्ट छे बजे, 6-6-7 बजे, कोई रिमूब करना है, एक सिजल लेंगे, सिजल एस्ट्राइल होना चाहिए, ऐसे करके आपको कट करना है, हाथ से आपको तोड़ना नहीं है, ऐसा जितनी भी इंफेक्टेड लीफ होंगे, शब को हटा देना है, और बहुत दूर हटाना है, क्योंकि इसमें अगर फंगस लगा देखिए इसमें यह जो लीफ है, इसमें फंगस लगा हुआ है, तो इसको आपको यहां से कट कर देना है, रिमूब कर देना है, ऐसे करके जितनी भी इंफेक्टेड लीफ होंगे, शबी को आपको रिमूब कर देना है, और नहीं तो आपका प्लांट अच्छा नहीं धीरे धीरे फंगस का एटक होते रहेंगे प्लांट में और अपना प्लांट धीरे धीरे मरता चला जाएगा और जैसे की फ्लावर खिल चुके हैं और ऐसे देखिए शुक चुके हैं आभी यह जो प्लांट है प्लांट आभी भी एनर्जी इसमें प्रोवाइड कराते हैं इस इसको यहां से cut कर देना है इसके नीचे से cutने की कोई जरूत नहीं है और in case आप अगर उसकी नीचे से थोड़ा सा cut करना चाते हैं तो कर शकते हैं फाइब लीप ए देखि यहां पर फाइब लीप देख रहा है यह फाइब लीप है इसकी ऊपर से ठीक फाइब लीप को रख क यहां से सार्फ कटर से कट कर देना इनकेस अगर यहां से कोई branch आएंगे तो यह branch यहां से आएगा यह देखी और एक अच्छा branch आएगा और इस जगा पर fungicide का जो पेष्ट है उपेष्ट को अपने को लगा देना है तो ऐसे करके आपको क्यार करते रहना है और आप अगर ऐसे करके क्यार करेंगे तो आपका रोज फ्लावर प्लाइंट काफी अच्छा रहेगा, हिल्दी रहेगा मेरा रोज फ्लावर प्लाइंट जैसा ही हिल्दी रहेगा और एक बात यह जो शॉयल देख रहा है उपर से देखिए थोड़ा सा ड्राइ देखने को लग रहा है यह देखिए लेकिन आप अगर उंगली से ऐसे हटाएंगे उपरी शॉयल तो यह देखिए मौईस्चर बना हुआ है शॉयल में उपर से ब्रांच में डाइन आइन वेक तब होता है जब नीचे की शॉयल की अंदर जो रूट है और रूट में फंगस लगते है उसके बाद जाके डाइबेक होना चालू होते हैं देखिए मेरा जो प्लाइंट है इसमें डाइबेक आपको नहीं देख रहा है ये देखिए इसका मतलब नीचे की जो रूट है शॉयल के अंदर जो रूट है ये रूट अच्छा है इसलिए आपका जो soil है soil media काफी आच्छा होना जरूरी है और इस टाइम गर्मी की टाइम खास करके माइट्स का एटक बहुत ज़्यादा लगते है माइट्स का एटक कम करने के लिए आप थोड़ी सी ठंडे पानी दिन में दो बार इस प्लाइंट को एस्प्रे कर शकते हैं आपके पाश अगर एक दो प्लाइंट है या चार प्लाइंट है एक एस्प्रेयर वाटल में कुछ ठंडे पानी भड़ लिजिए चील्ड वाटल ले लिजिए शुबे शाम दो टाइम आप अगर इस्प्रे कर देंगे तो आपका प्लाइंट में माइट्स का एटाक नहीं लगेगा माइट्स का एटाक होने का जो खत्रा है वो लगभाग 95% तक कम हो जाएगा उसके बाद भी अगर माइट्स लगते है आपका अगर समझ में आता है यह माइट्स लगा है तब आपको इंट्रेपीड देखिए इस्क्रीन के उपर देखने को आ रहा है टू एमेल एक लिटर पानी में डिजल्ब करके बहुत अच्छा से श्रेक कर लेना उसके बाद इस्प्रे करना है शाम की टाइम च्छे सारे च्छे बाजे करीब तो आपका जितनी भी माइट्स होंगे माइट्स की शाथ-शाथ थ्रीप्स है और भी कोई भी पेश्ट है इंसेक्ट है शब चीज ठीक हो जाएगा और इसके बाद हर 15 दिन में एक बार आभी फर्टिलाजर अपने को प्रोबाइट कराना है लेकिन ओ फर्टिलाजर और्गनिक फर्टिलाजर होना चाहिए चलिए ओ फर्टिलाजर भी आप लोगी शाथ मैं शेयर करूँगा लेकिन जैसे कि कुछ ब्रांचे ऐसे है देखिए यहां से निव शूट्स नहीं आ रहा है यहां से निव शूट्स नहीं आ रहा है उसको आपको थोड़ा सा काट शाट करना है पिंचिंग करना है जिसको कहते है यह पिंचिंग जैसे की एक ब्रांच मैंने करके दिखाया है ऐसी करके आपको थोड़ा सा जैसे की एक ब्रांच है देखिए यहां से फ्लावर थे उसके बाद पिंचिंग नहीं की तो आपको हार ब्रांच को ऐसे थोड़ी सी पिंचिंग कर देना है ऐसे यह देखिए नीचे से ब्रांच आ रहा है यह देखिए लेकिन उसकी उपर यह देखिए पिंच करना बहुत जरूरत है ऐसे करके पिंच कर देंगे यहां पर five leaves को रखके इसको cut कर देंगे इसको कहते हैं pinching यह आप pinching करेंगे तो आगे चलके यहां से आपको new shoots मिलेगा और उसमें फिर flowering करेंगे ऐसे करके आप अपना plant की शबी जगा से pinching कर दीजिए जितने infected leaves है शब को हटा दीजिए तो आपका plant healthy हो जाएगा आपका plant को एक boost मिलेंगे शाथ में जो fertilizer देंगे वो fertilizer आप ही मैं आप लोगी शाथ share करता हूँ जहां से आप pinching करेंगे शबी जगा पर fungicide paste लगा देना मैं भी लगा दूँगा watering का खास ध्यान रखेगा early morning आपको watering करना है इनकेस अगर दो बार की जरूत परे तो आप दो बार दीजिए लेकिन शाम की टाइम आपको बहुत ज़्यादा watering नहीं देना कम watering देना है और शाथ में आपको mulching करना है mulching तो आभी must इनकेस आप अगर mulching नहीं करेंगे तो यह जो fiber root होता है feeder root होता है यह soil की ठीक नीचे अधा एक इंच नीचे ओ रूट अगर गरम होगा तो जल जाएगा तो आपका plant भी मर सकते है इसलिए आपको mulching करना बहुत अनिबार है और इनकेस आप अगर mulching नहीं करेंगे तो आपको जो green shade है green shade आपको लगाना पड़ेगा औ और green shade थोड़ा सा उचा करके लगाना पड़ेगा यह देखिए मेरा जो green shade है आप देख पर रहे यह शाथ फीट उपर से है शाथ से 8 फीट उपर से है तो इसलिए मैं किसी भी plant में mulching नहीं किये है इन डाइरेक्ट sunlight पड़ते हैं और shade के नीचे मेरा हमेशा चाय तो बने ही से एक इंच का एक layer बना दीजिए इनकेस अगर बार्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप कावडंग कंपोस्ट से mulching नहीं करेंगे rice husk ले लिजिए चलिए बाद में मैं mulching देखाता हूँ कैसे करना है फहले fertilizer दे देता हूँ mulching से पहले आपको fertilizer देना है यह देखिए मेरे पास कंपोस्ट है कावडंग कंपोस्ट है पूराना कावडंग कंपोस्ट है यहां से सबसे पहले मैं दो चम्मच लेंगे यह देखिए दो चम्मच यह दो चम्मच कावडंग कंपोस्ट मैंने ले लिए है यह दो चम्मच यह तो आपको शिवीट फर्टिलेजर भी एक चम्मच लेना है यह देखिए यह शिवीट ग्रानूल से इनकेस आपकी पाश अगर नहीं है लिकुड है तो आप लिकुड लिजी और अगर लिकुड भी नहीं है तो कोई दिकत नहीं है और आधा चम्मच करीब अपने को एपसम श केमिकल फर्टिलेजर में सिरिफ एपसम शल्ट ही आप देशकते हैं और भी आधा चम्मच उससे ज्यादा नहीं है और यह देखिए यह है बोन मिल पावडर यह बोन मिल मेरे पास डाश्ट है आपके पास अगर डाश्ट नहीं है जो फर्म में है उसको आप ले शकते है हर्ण मिल के अंदर नाइट्रोजेन है बोन मिल में फसफराश है और पाटास जो है देखिए नीम खली में पाटास मिल जाते है और यह देखिए कंपोस्ट है कंपोस्ट में भी पाटास मिल जाते है लेकिन उसके बाद भी थोड़ा सा पाटास की कमी तो है इसमें तो यह प पटलेजर बनाने के लिए कैसे बनाएंगे चलिए देख लेते हैं बनाना पील तयार करने के लिए आपको कुछ केले के चिलका लेना पड़ेगा यह दिखिए मैंने इस जगापर 10 से 12 केले के चिलके ले लिए है और इसको कुछ छोटे-छोटे टुक्रे में काट देंगे काट लेते हैं फिर देखाते हैं आप लोगे शाथ देखिए पूरे के लिए के चिलका को छोटे-छोटे टुक्रे में काट दिये हैं और काटके यह जो कंटेनर है कंटेनर में डाल दिये आप इसमें बाटर डाल देना है यह देखिए ऐसे करके बाटर फिल कर देना है इसम देखिए और इसको अब ही आपको हलका सा ढख देना है इसको पर से कोई एक कपरे रख देना है ढखकन से नहीं ढखना और बिल्कुल छाय में रख देना है छाय में रखना है ठीक चार से पास दिन बाद क्योंकि अब इस समर के टाइम है तो चार से पास दिन बाद इसको आप पिल फर्टिलेजर हो वो देखिए बिल्कुल रेडी हो चुके है तयार हो चुके है यह देखिए बिल्कुल तयार हो चुके है तो इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेना है अपने को यह देखिए ऐसा करके आच्छा से मिक्स कर लीजिएगा और mix करने के बाद इसको जो देने का जो प्रोसेस है मैं आप लोगी शाथ शेयर करूँगा भी पहला अच्छा से mix कर लेते हैं अच्छा से mix हो गया आप देखिए यह देखिए एक काफ है यह धाई शेमेल का काफ है लगबग इसका एक काफ याने कि धाई शेमेल इसमें से अपने को लेना है यह धाई शेमेल ले लिए है अपको इसको छानने की कोई जरूत नहीं है और धाई शेमेल एक लिटर वाटर में आपन एड़ कर देंगे यह देखिए एक लिटर वाटर लिए है और इसमें 0.5 ml एड़ कर दिये हैं यह देखिए इसकी जो color है यह color change हो चुके है यह देख पड़ा है आप तो आपना पास आभी banana fill fertilizer जो के बिल्कुल organic पटाश है यह पटाश तयार है यह देखिए बिल्कुल ready है और अब ही जो fertilizer तयार किये है एक mix fertilizer तयार किये है एक balance fertilizer है और एप्रिल मांद की एक तरीक को मैंने बताया था आपको fertilizer कैसे देना है वो fertilizer देने के बाद आप अगर second time इस fertilizer को देते है और अगर नहीं दिये तो first time आप अगर देते है तो 15 दिन बाद से आपका जो result आना चालू हो होगा बहुत ही अच्छा result आना चालू होगा एश आप एक slow releasing fertilizer है और यह जो fertilizer देखाया मैंने एक plant के लिए है दो प्लांट के लिए नहीं है 10 से 12 इंच का pot के लिए एक ही pot के लिए है और अगर 8 इंच का pot होगी तो आप दो pot में दे शकते है चली यह fertilizer आप धीरे धीरे करके एक pot को मैं provide करा देता हूँ ऐसे करके आपको देते रहना है यह देखी ऐसे करके देना है तो ऐसे करके आप अकर देंगे तो आपका प्लांट का जो result है काफी अच्छा होगा बहुत ही अच्छा होगा आपका प्लांट काफी बुशी होंगे यह देखी पूरे दे दिए देने के बाद थोरा सा गुराई करना है बहुत जादा गुराई गर्मी की टाइम में नहीं करना है अपने को यह देखिए हलका सा गुरा इसलिए करेंगे जो fertilizer है fertilizer organic fertilizer दिये है और soil के शाथ थोड़ा सा मिल जाना बहुत जरुरत है ताकि बहुत जल यह soil के शाथ-शाथ मीक्स होने के बाद plant इसको ले शकते है यह देखिए इसके उपर से अपने को जो liquid fertilizer जिसको कहते है बनाना फिल fertilizer पटाश पटाश प्रोवाइट करा देना है यह देखिए यह fertilizer मैंने ले लिए और यहाँ पर लग भाग मैं 500 ml चारशो से 500 ml तक मैं देशकता हूँ यह fertilizer तो ऐसे गर के आप देदीजिए यह देखिए देदीए यह दो काप मैंने देदीए लग भाग यह हो गया लग भाग चार से 500 ml और आभी इस प्लाइंट को बाटरिंग नहीं करेंगे चलिए सेकिंड प्लाइंट को देते हैं और इस प्लाइंट में मालचिंग करके भी बताऊंगा अब लोग देखिए इस प्लांट को मैंने फाटलेजर दे दिये और गुराई भी कर दिये है आप मेरे पास राइसास्क है यह देखिए यह राइसास्क है मेरे पास बार्मी कमपोस्ट नहीं है आपकी पास अगर बार्मी कमपोस्ट है तो बार्मी कमपोस्ट लीजिए और नहीं है तो राइस्थास के लिजिए और ऐसे करके आपको देखिए एक बेड बना देना है ऐसे करके एक बेड बना देना है जरूर नहीं है आप बहुत मोटे करके देंगे आपको एक बेड बना देना है आधा इंच की एक बेड भी आप बना शकते है और एक इंच की भी बेड बना शकते हैं उसमें भी आपका जो शॉयल है शॉयल हमेशा मौस्ट बना रहेगा यह देखिए लाग भाग यह एक बेड बन चुके है आज हम लोगों ने जो फार्टिलेजर दिये है प्योर और्गानिक फार्टिलेजर दिये है ऐसा प्योर और्गानिक फार्टिलेजर आप अगर देंगे तो आपका प्लांट को कभी भी कोई नुक्षान नहीं होगा यह देखिए यह दे दिये है एतना ही काफी है इसके बाद आपको कभी भी गुराई करने की जरूत नहीं है आपको धेन रखना है इसमें अब ही जो पटाश के लिए बनाना पिल लिकूट फार्टिलेजर है वो लिकूट फार्टिलेजर नहीं दिये थे आप लिकूट फार्टिलेजर देंगे उपर से यह देखिए ताकि जो राइसास का यह शुखा है यह भी गिले हो जाए और शात में जो सॉयल है सॉयल तक पोच जाए यह दिखिए यह दे दिये है ऐसी करके आपको क्यार करते रहना है इसकी बाद जब सेकेंड टाइम जब आपको फर्टिलेजर देना है ऐसे ही उपर से आप फर्टिलेजर दे देंगे और बाटरिंग करेंगे तो धेरे धेरे जो फर्टिलेजर है वो डिकमपस्ट हो जाएगा और आपका फर्टिलेजर सॉयल तक पोच जाएगा उम्मीद करता हूँ आप लोगो मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते तो लाइक कर देना शेयर कर देना और शाब्सक्राइब जरूर कर देना शाथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो ले कर आओ आप तक तरण पोच सके थैंक्स पर बाचिंग